ताज महल जिससे जुड़े कई राज आज भी राज हैं बेपड़दा नहीं हुए अपनी रीसिन्ट रिपोर्ट में हमने आपको बताया था मुम्ताज और शाजहां की प्रेम कहानी से जुड़े उस काले सच के बारे में जिसके सच होने का दावा इतिहास के जानकार किया करते हैं और आज इस खास रिपोर्ट के जरिये हम आपको मुम्ताज की भटक्ती रूह से जुड़े किस से बताएंगे जो सच है या अफवा हकीकत है या अन्धविश्वास इसके उल्चे तार आज भी सुल्चे नहीं है शाजहा मुम्ताज के प्रेम का प्रतीक जिस ताज महल को बताया जाता है जिसे प्यार की सच्ची मिसाल के तौर पर जाना जाता है उसी को लेकर क्या आप जानते हैं जिस मुम्ताज में शाजहां के प्राण बसते थे उस मुम्ताज महल की आदमा आज भी तडप रही है मगर ताज महल में नहीं बलकि इस ताज महल की मिनारों से भाहर गौर हो की ताज महल को बनाने में करीब 20 वर्षों का समय लगा था और तब तक के लिए बेगम मुम्ताज का शरीर बुर्हानपुर में दफ्न था जिसे बात में आगरास्ते ताज महल में एक खूपसूरत मकबरा बनवा कर दफ्ना दिया गया लेकिन कहा जाता है कि ताज महल में बेगम मुम्ताज महल का सिर्फ शरीर ही आया क्योंकि उनकी रुख पुर्हानपुर में रह गई गौर हो की मध्यप्रदेश में आज भी मुम्ताज का महल है यहां पर रहने वाले लोगों का ऐसा कहना है कि आज भी इस महल से अजीब हो गरीब तरह की आवाजी आती है रात के समय जब रूह, शक्तिशाली मानी जाती है लोगों ने दावा किया है कि रात के समय इस महल में जाने से उन्हें डर लगता है और इसलिए स्थानिय निवासी रात के पैर इस महल में जाने से आज भी कत्राते हैं बुजुर्गों की माने तो सतियों से मुम्ताज महल की रूहू इसी परहामपुर के महल में भटक रही है लेकिन अच्छाई देखिये जरा बुजुर्गों का कहना है कि आज तक मुम्ताज की भटकती रूह ने किसी को परेशान नहीं किया अब इस कहानी में कितनी सच्चाई हैं कितनी ये कहानी कलपना है कितनी ये कहानी बनावटी है ये तो हमारे लिए कहबाना मुश्किल है इसका पता तो वहीं जा कर लगेगा लेकिन यदि मुम्ताज की आत्मा आज भी खंडरों में भटकती हैं किसी को नुकसान नहीं पहुचाती हैं तो इससे ज्यादा अच्छा भला क्या हो सकता है नेक्स्ट नाइम म्यूस से मीखा की रिपोर्ट इससे मीखा की रिपोर्ट